वेल्कम दोस्तो कैसे हो आप सब दोस्तो गर्मी अपना रंग दिखाने लगी है और आप मेंसे बहुत सारे लोग AC खरीदने की सोच रहे होंगे लेकिन AC एक ऐसी चीज है जिसे खरीदते से में बड़ी दुविदा हो जाती है विंडो AC खरीदें के स्प्लिट AC खरीदें AC का साइज क्या हो एक टन डे टन या दो टन यह डिसाइड हो गया तो फिर समस्य आती है कि इनवर्टर AC खरीदा जाए या नॉर्मल AC खरीदा जाए अब इनवर्टर AC नॉर्मल AC से 5,000 रुपे महंगा है तो इतने पैसे एक्स्ट् निकालें बहुत सारी कंपणिया है और कंपनी डिसाइड हो गई तो फिर एक एक कंपनी में कितने कितने सारे मॉडल्स हैं किस मॉडल का AC खरीदें यह समस्य आ जाती है आपकी इन सभी उल्जुनों का इन सभी सवालों का जवाब आपको इस वीडियो में मिलने वाला है है वो criteria आये जानते हैं इसमें पहला factor है features का इस list में हमने उनी aces को चुना है जिन में best features हैं दूसरा factor है durability का features के साथ durability होना भी बहुत जरूरी है जैसे जब आप mobile खरीदने जाते हैं तो हो सकता है कि सस्ते Chinese mobile में वो features मिल जाएं जो आपको Samsung और OnePlus जैसे premium phone में भी ना मिलें लेकिन आप वो सस्ता Chinese mobile नहीं खरीदते क्योंकि आपको उसकी durability पर भरोसा नहीं होता दोस्तो इसमें तीसरा factor मिलिया ब्रैंड का यानि company का जो company ac बना रही है उसे कितना experience है ac बनाने का कहीं ऐसा तो आपको वाशिंग करें और कम से कम noise level हो ताकि हम उसको अच्छे से चला पाएं और उसमें अपनी जिंदगी का अनंद ले पाएं अब बात कर लेते हैं इन पांचों ac models के common features के बारे में यानि वो features जो आपको इन सभी ac में मिलेंगे पहला है कि यह सारे ac की 1.5 तनके हैं और inverter ac हैं दूसरा है कि सब में copper condenser आपको मिलेगा तीसरा सारे five star rated ac हैं चौथा सभी ac की product warranty एक साल की है और compressor warranty 10 साल की है सिर्फ voltage के ac को छोड़के जिस पर चार साल की compressor warranty है और यह voltage AC हमने क्यों चुना है इसका आपको बाद में पता चलेगा जब हम voltage के बारे में डिसकस करेंगे अगला फेक्टर इसमें है इन सारे ac की साड़े चार के उपर है दोस्तो आईसीर रेटिंग का मतलब है इंडियन सीजनल एनर्जी एफिशेंसी रेशो यानि यह जिस भी AC की चार से उपर होती है तो उस AC की एनर्जी एफिशेंसी बहुत अच्छी होती है यानि कि वो बिजली बहुत कम खाता है तो हमारे जो पां environment friendly है हमारे environment को नुखसान नहीं करती है तो चलिए अब उन पांचों AC के models का पिटारा भी खोली देते हैं इसमें पांचवे नंबर पर आता है लॉयड का डेट अनका फाइव स्टार inverter AC इसके company बहुत सारे features बताए हैं जिनमें main है कि यह wi-fi में आता है stabilizer free operation है इसका इसमें यानि कि stabilizer लगाने की जुरूरत नहीं है 120 से 240 volt के बीच में यह AC बिना stabilizer के काम कर सकता है और यह 52 डिगरी पर भी cooling कर सकता है लेकिन इन सभी factors में मुझे जो main important factor लगा जो अच्छा लगा वो है PM 2.5 filter यानि कि यह AC cooling के अलावा आपको हवा भी साफ करके देगा यानि कि इसमें AC के साथ साथ air purifier भी लगा है चार नंबर पर हमने रखा है Daikin का Dayton का 5 star inverter AC दोस्तों इसके main features है कि यह low power consume करता है सिर्फ 824 unit एक साल में लेता है दूसरा इसका feature है कि इसका noise level सिर्फ 35 dB है इसके लवा kwanda airflow, good sleep of timer और power chill operation जैसे company ने इसके features बताए है यह सिर्फ fancy नाम है यह सभी AC में इस तरह के features आपको मिल जाएंगे लेकिन इस AC का जो मुझे main सबसे अच्छा feature लगा वो है इसका noise level सिर्फ 35 dB का इसका noise level है यानि कि यह super silent AC है और फिर daikin company का भरोसा तो साथ में आपको मिली रहा है यानि आख बंद करके आप इस AC को खरीज सकते हैं दोस्तों बात कर ली जाए कि window AC अच्छा है या split AC अच्छा है देखिए जिन लोगों का transferable job है जिनको बार बार घर shift करना पड़ता है उनके लिए window AC अच्छा है क्योंकि इसको उतारना लगाना असान है और यह compact है और इसको लगाने की cost भी काफी कम है split AC के मुकाबले split AC को लगाने के लिए आपको 4-5,000 रुपे के खर्चा करना पड़ता है वहीं window AC 1000 रुपे से कम कीमत में भी आप लगा सकते हैं इसका नुकसान यह है कि इसमें noise level जादा होता है और यह आपके window की look भी खराब कर देता है आपकी window से रोशनी यानी बंद हो जाती है आपको window पे परदे की adjustment में problem आती है यानी जहाँ पर AC लगा है वहाँ से आपको परदा side पे करना पड़ता है तो उसके उपर और नीचे भी window खाली हो जाती है और परदा हट जाता है तो ऐसे में आपको परदे का कुछ जुगार टाइप करना पड़ता है split AC की अगर बात करें तो ये noise level इसका बहुत कम होता है ये silent होता है देखने में अच्छा लगता है और उंची जगह पर लगा होने के कारण ये बड़े rooms को अच्छे से cooling करता है इसका एक ही नुकसान है कि इसको एक जगह से दूसरी जगह shift करना मुश्किल है इसकी installation cost जादा है और ये window AC के मुकाबले थोड़ा महंगा आता है तो इन चीजों को देखते हुए आप अपने लिए window AC या split AC में से एक का चुनाव कर सकते हैं जो आपके लिए suitable हो आप वो लें तो अब बारी आती है कि हमारा third number पे कौन सा AC आता है दोस्तो third number पे हमने रखा है Voltas का 1.4 ton का 5 star inverter AC ध्यान दें कि ये 1.4 ton का AC है 1.5 ton का नहीं कमपणी ने इसके main features बताए हैं कि इसमें advanced air purification system है यानि एर को ये साफ करता है इसमें 2 mode adjustable facility आपको मिलती है आप 1 ton या 1.4 ton पे इसको चला सकते हैं फिर इसमें super dry mode मिलता है coastal area में और बरसात के मौसम में चिपचिपे मौसम में आपको ये काफी comfortable रखेगा और इस AC की दोस्तो cost काफी कम है सिर्फ 4,990 का ये AC है इस AC के दो features बहुत पसाद आए हैं एक तो है two mode adjustable feature बाकि जितने भी model हमने चुने हैं उनमें manually आप AC की tonage को कम नहीं कर सकते यानि वे सारे model automatically adjustment होती है उनके cooling capacity की लेकिन ये AC अकेला है जिसमे आप manually इसको एक ton पे भी चला सकते हैं और 1.4 ton पे भी चला सकते हैं और दूसरा ये अकेला एक ऐसा AC है जो सिर्फ 34,990 का है बाकी सारे AC 40,000 plus के हैं दोस्तो अब समय आ गया है कि आपके उस सवल का जवाब भी दिया जाए कि AC का size कैसे decide करें एक ton, डेट ton, दो ton ये कैसे पता लेजिए लेकिन दोस्तों ये इतना simple नहीं है, room area के साथ साथ आपको room की roof height कितनी है और उस कमरे की दिवारों पर या छत पर कितनी देर तक धूप पड़ती है ये भी बहुत matter करता है AC का size decide करने में, generally अगर हम बात करें तो AC का size हम ऐसे निकालते हैं कि room का area है उसको 100 से divide कर दें तो AC का size निकलकर आ जाएगा, जैसे 1200 square feet का अगर AC है तो उसको 1200 को 100 से divide करेंगे तो 1.2 ton का AC उस कमरे में लगना चाहिए, लेकिन आपको फिर ये देखना है कि आपके room पर धूप कितनी देर के लिए पड़ रही है, चत पर, दिवारों पर, यदि धूप 2 गंटे से कम स 2 गंटे से जादा आपके कमरे पर पड़ रही है, तो आपको उपर की तरफ जाना होगा, यानि कि आपको उस room में 1.5 ton का AC लगाना पड़ेगा, तब ये आपको proper cooling मिल पाएगी, तो समझे दोस्तों, कैसे decide करना है कि कितने ton का AC लगाना है, चलिए, अब चलते हैं next model की हमने रखा है Panasonic Day 10 का 5 star Wi-Fi Twin Cool Inverter Split AC, ये बहुत अच्छा AC है, मुझे personally बहुत पसंद है, इसमें company smart diagnosis दिया है, one touch से आप पता कर सकते हैं कि आपके AC में क्या problem है, इसके साथ इसमें voice control, Alexa और Google Assistant के साथ आपको मिलता है, stable laser free operation भी मिलता है, इस AC पर आपको एक साल की product warranty मिलती है, और as usual compressor पर 10 साल की warranty मिलती है, लेकिन इस AC पर PCB की भी आपको 5 साल की warranty मिलती है, ये एक बहुत बड़ा factor है, क्योंकि inverter AC में अगर आपका PCB खराब हो जाए, तो एक PCB पे आपका 5000 रुपे का खर्चा आजाता है, यही inverter AC क चुबने वली बात है, लेकिन इस AC पर आपको PCB पर भी 5 साल की warranty मिलती है, दोस्तो, इसके अलावा इसमें PM 2.5 filter भी मिलता है, यानि कि ये AC के साथ साथ आपके air purifier का काम भी करता है, तो इसके जो main features मुझे पिसंद है, एक तो voice control with Alexa and Google Assistant, दूसरा है कि इसमें warranty PCB पर 5 साल की मिल और तीसरा है PM 2.5 filter, और अब आता है हमारा champion नमबर एक पर है LG का Dayton का 5 स्टार inverter split AC दोस्तो, ये dual inverter AC है, इसकी power consumption सिर्फ 818 unit per year है, इसमें auto swing आता है, वैसे ये सभी में आता है, इसकी product warranty एक साल है, compressive warranty 10 साल है, और PCB पर दोस्तो, इसमें भी 5 साल की warranty आपको मिलती है, जैसे कि Panasonic में आपको मिल रही थी, और दोस्तो, हमारी list में ये अकेला एक SIC है, जिसमें noise level सबसे कम है, सिर्फ 31 decibel, तो इसके main features जो मुझे पसंद हैं, वो हैं, एक तो इसकी power consumption, वो हमारे पांचों की पांचों list में सबसे कम है, 818 unit per year, दूसरा है इसकी warranty, PCB पे 5 साल की warranty आपको मिलती ह और तीसरा है, इसका noise level, ये super silent AC है, सिर्फ 31 decibel की noise देता है, आप अराम से मस्ती से अपनी रात कुझा रहे हैं, silently आप अपनी रात कुझा रहे हैं, आपको मजा आ जाएगा, तो दोस्तो ये थे, हमारे 5 AC के models, जो 2021 में आपके लिए best होने वाले हैं, लेकिन रुकिए अभी खतम नहीं हुआ, अभी ये तो decide कर लें कि inverter AC अच्छा है कि non inverter AC अच्छा है, तो दोस्तो inverter AC आप तब ही खरीदें, जब आपको किसी sealed room में इसको लगाना हो, यानि ऐसा room हो, जहां पर दरवाजा बार बार नहीं खुलता हो, और आपके AC की continuous running 6 गंटे से जादा हो, तब ही आ आपको better comfort मिलता है, और inverter AC का पूरा फायदा उठाने के लिए आप AC का size थोड़ा सा बढ़ा रखें, ताकि AC के compressor को मौका मिले अपने आपको adjust करने का, यदि आपने छोटा AC लगा लिया, तो उसका compressor full speed पे ही चलता रहेगा, वो कभी भी speed कम कर रही नहीं पाएगा, तो inverter AC का आपको फायदा ही नहीं होगा, क्योंकि AC थोड़ा महंगा है, आप ज़्यादा पैसा करच रहे हैं, तो इसका फायदा उठाने के लिए ये सब चीज़ों का ध्यान रखना आपको जरूर ही है, मतलब inverter AC का फायदा तब ही उठा सकते हैं, जब आप उसके compressor को अपनी full capacity से कम capacity पर चलने का मौका दें, और ये मौका आप अपने AC को दे सकते हैं, अपने room को sealed करके, अपने AC को लंबे time तक चला कर, और AC का size अपने room के हिसाब से थोड़ा सा बड़ा रख कर, अगर ये सबी conditions आप meet नहीं करते हैं, तो आप non inverter AC लीजिए, यानि कि अगर आपके room की door opening बार बार होती है, दर्वाजा बार बार खुलता है, तो आप non inverter AC लीजिए, जो लोग AC कम use करते हैं, एक दो गंटे के लिए चला लिया, या कभी तीन गंटे के लिए चला लिया, तो उनके लिए भी non inverter AC better है, क्योंकि ये सचता आता है, तो आपकी AC खरीदने में भी saving हुई, और inverter AC लेंगे, तो भी कोई फादा होने वाला नहीं था, तो इसलिए non inverter AC आपके लिए better है, तो ये था आज का अमारा वीडियो, दोस्तो जिन प्रोड़क्स के हमने बात की, उन सभी के links description में दिये हैं, अगर आपको इनके बारे में कुछ ज़्यादा जानना है, या कोई model आपक कर सकते हैं, इसके अलावा top 5 non inverter ACs और window ACs के link भी हमने description में दिये हैं, यदि आपको ये AC खरीदने हों, तो आप उन links पर जाकर ऐसा कर सकते हैं, तो दोस्तो हमारा वीडियो आपको पसंद आया हो, तो वीडियो को like करें, share करें और channel को subscribe जरूर करें, ताकि इस तरह के वीडि करें वार